हेलो फ्रेंड्स, आज हम दो रंगों का डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। आप इस डिज़ाइन को जो है दो या तीन कलर में बना सकते हैं। ये मैंने मेन कलर लिया है वाइट, इससे मैंने दो लाइनें बना दी हुई है, एक सीधी और एक उल्टी बैक साइड से। अब हम डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। अब हम दूसरा कलर लेंगे। यहाँ पे जो है मैंने ये जो है रेड कलर लिया हुआ है। रेड कलर से हम बनाएंगे। रेड कलर से हम चार फंदे बना लेंगे, दो, तीन, चार। ये हमने चार फंदे रेड कलर से बना दिए। अब क्या करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा बुन लेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, अगला फंदा बुन लेंगे, फिर से एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर एक, दो, तीन, इस तरह से ये तीन फंदे बुन लिए। ये हमारे सेंटर में एक, दो, तीन वाइट आ गए हैं। अब फिर से हम वही करेंगे, पहला फंदा उतारा, एक बुना, एक उतारा, एक बुना, एक उतारा, अगला फंदा बुन लिया। इस तरह से ये तीन यहाँ पे वाइट आ गए हैं। अब बनाएंगे रेड कलर से। ये तीन फंदे हमने रेड कलर से बना दिए। फिर एक उतारेंगे, अगला बुनेंगे, एक उतारेंगे, अगला बुनेंगे, एक उतारेंगे, अगला बुनेंगे। ये हो गए हैं तीन फंदे। अब हम एक, दो, तीन, अब क्या करेंगे, तीन फंदे बुन लिए, इसको बिना बुने उतारेंगे, अगला फंदा बुन लेंगे। ये पहली रो हो गई है। दूसरी रो बनाते हैं। दूसरी रो में क्या करना है, जो ये वाइट वाले फंदे हैं ये बिना बुने उतारे उतारेंगे इस तरह से। बाकी फंदे हम बुन लेंगे। इस तरह से हम इस पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। वाइट वाले बिना बुने उतारने हैं। बैक साइड की रो कंप्लीट करने के बाद अगली रो बनाएंगे।
चार फंदे रेड कलर से बना देंगे। अब हम क्या करेंगे, जो ये राइट और लेफ़्ट का है, इन फंदों को हम वाइट वालों को बुन लेंगे इस तरह से। और जो ये सेंटर वाला फंदा है, इसको हम बिना बुने ही उतारेंगे। अगला फंदा ये जो वाइट वाला है, इसको भी हम बना देंगे इस तरह से। यहाँ पे भी हम सेम इसी तरह से करेंगे। ये वाला फंदा वाइट बुन लेंगे। जो ये सेंटर में हमारा वाइट है, इसको बिना बुने उतारेंगे। ये अगला वाला फंदा भी बुन लेंगे। बाकी के रेड वाले रेड ही बनाएंगे। इसमें भी यहाँ पे पहला फंदा वाइट वाला रेड बनाएंगे। जो सेंटर वाला वाइट है इसको रहने देंगे इस तरह से। अगली रो बनाएंगे बैक साइड से। इसमें हम क्या करेंगे, जो ये वाइट वाला फंदा है ये बिना बुने उतारेंगे, बाकी फंदे बुन लेंगे इस तरह से। जो ये वाला फंदा है ये बिना बुने ही उतारना है, बाकी के फंदे बुन लेंगे। इसी तरह से हम इस पूरी रो को बना लेंगे। ये रो हमने बना दी हुई है, अगली रो बनाएंगे। अब अगली रो में हमने क्या करना है, बहुत ही इजी ये डिज़ाइन है, बिल्कुल भी मुश्किल डिज़ाइन नहीं है। ये जो फंदा है वाइट वाला, इसको भी हमने इस तरह से बुन लेना है इस तरह से। ये जो ये वाला वाइट है ये भी बुन लेंगे। जो ये वाला वाइट फंदा है इसको भी हम इस तरह से बुन लेंगे और आगे तक पूरी रो इसी तरह से हम कंप्लीट करेंगे। ये हमारी रो इस तरह से कंप्लीट हो गई है। बैक साइड की रो, इसको हम पूरा का पूरा उल्टा बुनेंगे।
अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, पहले वाइट फंदा बुना, फिर एक फंदा बिना बुने उतारा, अगला फंदा वाइट बुनेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारा, अगला फंदा वाइट बुनेंगे। ये हो गए एक दो तीन, इस तरह से तीन हो गए हैं रेड वाले। अब यहाँ पे पहले हमने वाइट तीन किए थे, अब हम रेड तीन करेंगे, एक दो, ये हमारा तीन, इस तरह से। अब आप देख सकते हैं रेड कलर के एक दो तीन। अब हमारा जो मेन कलर है वो वाइट रहेगा, दो तीन, इस तरह से। फिर एक बिना बुने उतारा, अगला फंदा बुन लेंगे, एक बिना बुने अगला फंदा बुन लिया, एक बिना बुने अगला फंदा बुन लिया। यहाँ पे भी एक दो तीन रेड हो गए हैं। फिर तीन फंदे वाइट बनाएंगे, कि तीन फंदे वाइट हो गए। फिर एक बिना बुने उतारा, अगला फंदा बुन लिया, एक बिना बुने अगला फंदा बुन लिया, एक बिना बुने अगला फंदा बुन लिया। यहाँ पे भी एक दो तीन रेड हो गए हैं। अब फिर तीन वाइट बनाएंगे, एक बिना बुने उतारा, अगला फंदा बुन लिया, एक बिना बुने अगला फंदा बुन लिया। लास्ट का फंदा भी हम बुन लेंगे। बैक साइड से क्या करेंगे, अब जो रेड वाले फंदे हैं इनको हम बिना बुने उतारेंगे इस तरह से, जैसा हमने पहले किया था। अब यहाँ पे मेन कलर वाइट है। बैक साइड की रो में सिर्फ इतना करना है, जो ये फंदे हमने रेड वाले बिना बुने उतारे हैं इनको बिना बुने उतारना है, बाकी को बुन लेना है। सेकंड रो बनाएंगे। अब क्या करेंगे हम, ये हमारे तीन है वाइट, लेफ़्ट का और राइट का। जो रेड वाला है इसको हम वाइट कर देंगे इस तरह से। जो सेंटर वाला है इसको हम फिर से बिना बुने उतारेंगे। लेफ़्ट और राइट वाले फंदे ये हम वाइट कलर से बुन लेंगे। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं तीन है। पहला वाला फंदा हम वाइट कर देंगे, सेंटर वाला फंदा इसको बिना बुने उतारेंगे और जो लास्ट वाला रेड है इसको भी वाइट कर देंगे। इस तरह से इसको बनाएंगे। ये वाला फंदा वाइट करेंगे, सेंटर वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, अगले दो फंदे भी इस तरह से वाइट बनाएंगे। ये जो ये वाला फंदा है इसको हम वाइट कर देंगे। ये हमारा सेंटर का फंदा है क्योंकि इसके बाद कोई भी फंदा नहीं है, तो इस तरह से इसको बना देंगे। फिर बैक साइड की रो में आपको क्या करना है, बाकी तो सारे फंदे बुन लेने हैं, जो बिना बुने उतारा था उसको बिना बुने ही उतारना है। तो बैक साइड की रो हम इसी तरह से बनाएंगे। बैक साइड की रो बनाने के बाद अब आप देख सकते हैं इस तरह से ये डिज़ाइन बनना शुरू हो गया है। अब हम अगली रो बनाएंगे। इसमें हम क्या करेंगे, जैसा हमने पहले किया, ये जो सेंटर वाला फंदा है इसको भी हम वाइट बनाएंगे। आप इस डिज़ाइन को जो है दो तीन कलर में भी बना सकते हैं। इस तरह से रेड वाले को वाइट कर देना है। फिर बैक साइड की रो आपने उल्टी बनानी है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये डिज़ाइन बन जाता है। आप इस डिज़ाइन को किसी भी knitting प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आप इसमें दो तीन कलर और ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर, और आपको ये ऐसा लगेगा जैसे इसमें आपने एम्ब्रॉयडरी की है। तो इस तरह से आप अब देख सकते हैं ये कितना प्यारा ये डिज़ाइन बन के तैयार हो गया है। ऐसा लगता है जैसे इसमें एम्ब्रॉयडरी है। तो आप इस डिज़ाइन को किसी भी knitting प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के स्वेटर में तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। मैंने सिर्फ इसमें दो कलर यूज़ किए हैं, आप चाहें तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर यूज़ कर सकते हैं। बस इतना सा ही आपको ये रिपीट करना है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।